हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर के और आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप Tradingview के मल्टीपल चार्ट कैसे ओपन कर सकते हो, वो भी फ्री वर्जन में। आपको पेड वर्जन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप मल्टीपल चार्ट अपने एक ही विंडो में ओपन कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर दो चार्ट ओपन कर रखे हैं और वैसे चाहूँ तो मैं एक चार्ट को भी देख सकता हूँ और चाहूँ तो मैं इन दोनों को एक साथ भी देख सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बैंक निफ्टी ओपन कर रखा है, देखिए यहाँ पर बैंक निफ्टी ओपन है और दूसरे वाले में यहाँ पर निफ्टी ओपन है। यहाँ पर निफ्टी देखिए सर्च किया था मैंने और उसके बाद निफ्टी का चार्ट हमने ओपन कर रखा है। यहाँ पर टाइम फ्रेम भी मैं अपने अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पर डेली लगा हुआ है, डेली को अगर मैं चाहूँ तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे देख सकता हूँ इसको, ठीक है। और दूसरे वालों को जैसे कि मैंने यहाँ पर निफ्टी ओपन कर रखा है, इसका भी मैं टाइम फ्रेम ईजिली चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर टाइम फ्रेम, इंडिकेटर सारी अलग अलग लगाने के ऑप्शंस मिलेंगे। तो जैसे नॉर्मली आप इंडिकेटर लगाते हो अपने Tradingview में, वैसे ही इसमें भी इंडिकेटर आपको अलग अलग लगाने का ऑप्शन मिल जाएंगे। इस साइड में अलग इंडिकेटर आप लगा सकते हो, इस साइड दूसरे वाले में अलग आप इंडिकेटर लगा सकते हो, ठीक है। अगर मान लीजिए दोनों जगह आपको एक ही स्टॉक ओपन करना हो, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए मुझे टाटा मोटर्स ओपन करना है, तो यहाँ पर हमने टाटा मोटर्स को पाँच मिनट के चार्ट पे ओपन कर लिया और दूसरे वाले में भी टाटा मोटर्स ओपन कर लेते हैं। तो हमने दूसरे वाले में भी टाटा मोटर्स ओपन कर रखा है, कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर मान लीजिए मुझे इसको वन डे के टाइम फ्रेम पे देखना है, तो मैं इसके वन, इसको वन डे के टाइम फ्रेम पे भी देख सकता हूँ और इधर पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे लाइव देख सकता हूँ Tradingview पर। अब इसको कैसे आप देख सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, इसकी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं इनको कट कर देता हूँ, ठीक है, इनको कट कर देता हूँ। अब ये हमारे पास एक सिंगल चार्ट ओपन हो गया है, ठीक है। इसको भी कट कर देता हूँ। हमें कुछ सेटिंग्स करनी होती है अपने लैपटॉप में। अगर आपके पास विंडोज़ टेन है, एट है, सेवन है, सभी में ये सेटिंग्स आपको मिल जाएगी। तो सिंपली आपको यहाँ पर एक सर्च बार रहता है आपके विंडोज़ में, ठीक है। चाहो तो आप सेटिंग में जाके भी कर सकते हो या फिर यहीं से टाइप कर सकते हो। मल्टीटास्किंग आपको टाइप करना है। तो मल्टीटास्किंग जैसे ही आप सर्च करोगे तो मल्टीटास्किंग सेटिंग यहाँ पर आप देखिए ओपन हो गई है। चाहूँ तो मैं यहाँ से क्लिक करके ओपन कर सकता हूँ। फिलहाल मैं आपको यहाँ से भी दिखा सकता हूँ। विंडो के स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा आपको। सबसे पहले नंबर पर सिस्टम पे क्लिक करेंगे। सिस्टम पे जैसे ही आप क्लिक करोगे एक मेन्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आप आओगे तो यहाँ पर मल्टीटास्किंग का ये वही टैब आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मल्टीटास्किंग टास्किंग पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये सेटिंग अगर आपकी ऑफ है तो इसको सिंपली आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। ये हमने ऑन कर रखी थी तो मैं इसको फिर से ऑन करता हूँ। यहाँ पर ये सेटिंग आपकी ऑन होनी चाहिए मल्टीटास्किंग की। अब सिंपली इसको बंद कर देते हैं, हमारा काम हो गया है। सिंपली कोई भी एक ब्राउज़र ले लीजिए, हम क्रोम ब्राउज़र, मैंने क्रोम ब्राउज़र चलिए ओपन कर रखा है और क्रोम ब्राउज़र पर ही मैंने यहाँ पर Tradingview ओपन कर रखा है। मैं फिर से इसको पूरी तरह से कट कर देता हूँ, होम स्क्रीन पर आ जाते हैं ब्राउज़र के, ठीक है। तो यहाँ पर Tradingview की जो वेबसाइट है यहाँ पर हमने ओपन कर ली है। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर दो चार्ट ओपन करने हैं तो हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में यहाँ पर जाएंगे राइट साइड में और यहाँ पर राइट क्लिक करके और यहाँ पर डुप्लीकेट का ऑप्शन रहता है, डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो चार्ट यहाँ पर ओपन हो जाएंगे, ठीक है। अब दो अलग-अलग चार्ट हैं, ठीक है। इनको कंबाइन करेंगे मल्टीटास्किंग के ज़रिए। मान लीजिए एक पार्ट में मुझे निफ्टी ओपन करना है, दूसरे में बैंक निफ्टी ओपन करना है, तो हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में जहाँ पर जैसे कि निफ्टी लिखा हुआ है, यहाँ पर एड्रेस बार रहता है, यहाँ पर लेफ़्ट क्लिक करके दबा के रखना है। लेफ़्ट क्लिक जैसे ही यहाँ पर ले जाओगे दबा के ले जाना है और इसको उठा के ले आना है इस तरह से, ठीक है। और इसको राइट साइड में बिल्कुल मिडिल पे यहाँ पर ला के छोड़ देना है। जैसे ही छोड़ दोगे कुछ इस तरह का आपका टैब यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। एक साइड में देखिए आ गया है और दूसरे साइड में इस तरह से आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए दूसरे साइड में हमारा दूसरा जो चार्ट था वो आ गया है। अब मान लीजिए हमने एक चार्ट यहाँ पर ओपन कर लिया है, ठीक है। एक चार्ट हमारा ओपन है और एक साइड में मैं ओपन कर इसको दिखाता हूँ लाके। ऊपर की साइड में यहाँ पर ऊपर की साइड में ले जाएंगे, लेफ़्ट साइड बटन वाला क्लिक करेंगे, लेफ़्ट साइड दबा के रखेंगे और यहाँ पर मिडिल पे बिल्कुल छोड़ देंगे लेफ़्ट साइड की तरफ, तो यहाँ पर इस तरह से ये हमारा ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए दूसरा आपको ओपन करना है तो एक और टैब ओपन करेंगे खाली, इसको उठा करके इस तरह से राइट साइड पे ले आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर बिल्कुल मिडिल बीच में बिल्कुल छोड़ेंगे, ठीक है, बिल्कुल कॉर्नर पे। जैसे ही छोड़ोगे तो दूसरा यहाँ पर टैब आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पर भी हम ब्राउज़र कोई भी मतलब वेबसाइट आप ओपन कर सकते हो। यहाँ पर फ़िलहाल हमने दोनों में Tradingview ही ओपन कर रखा है। अब यहाँ पर ऊपर की साइड में दोनों में सर्च बार मिल जाता है, तो यहाँ पर सर्च बार पर बस आपको क्लिक करना है। जो भी stock bank Nifty Nifty open करना है वो सिंपली यहाँ पर सर्च करके ओपन कर सकते हो, टाइम फ्रेम पे चेंज कर सकते हो, इंडिकेटर चेंज कर सकते हो बहुत ईजिली। और इसी तरह से आपको चार चार्ट ओपन करने हैं तो सिंपली एक और टैब ले लेते हैं लेफ़्ट साइड वाले से और राइट साइड वाले से भी एक टैब ले लेते हैं। अब दोनों में दो दो टैब हो गए हैं। दूसरे वाले टैब को फिर से लेफ़्ट साइड पे क्लिक करके लेफ़्ट साइड वाला माउस का बटन क्लिक करके दबा के रखेंगे और इस तरह से बिल्कुल नीचे के साइड में ले आएंगे, बिल्कुल नीचे, ठीक है। तो नीचे की साइड में ले आएंगे तो यहाँ पर इस तरह से नीचे भी एक ओपन हो चुका है टैब। उसी तरह से राइट साइड में यहाँ पर जो हमने ओपन कर रखा था एक और नया टैब, उस पर लेफ़्ट क्लिक करेंगे और दबा के रखेंगे और बिल्कुल कॉर्नर पे नीचे छोड़ देंगे और ऊपर वाले ये दोनों पे किसी पे भी क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर नीचे की साइड में भी Tradingview ओपन कर लेते हैं। तो देखिए नीचे की साइड में भी हमारा Tradingview के यहाँ पर ओपन हो चुके हैं और सेम आपको वही ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पर भी सर्च बार मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर निफ्टी, बैंक निफ्टी या स्टॉक जो भी ओपन करना हो आप ओपन कर सकते हो। फ़िलहाल मैं नीचे वालों को कट कर देता हूँ, ठीक है।
और ऊपर वाले जो हमारे हैं इनको वापस से उठा के मिडिल पे लाएंगे तो यहाँ पर ये बराबर में ओपन हो जाएंगे इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप मल्टीपल चार्ट ओपन कर सकते हो एक ही स्क्रीन पर, बिना कोई चीज़ डाउनलोड किए, बिना कोई ऐप के, बिना कोई ब्राउज़र के, और ना ही आपके पेड वर्जन की आपको ज़रूरत पड़ेगी। कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।